दोस्तो हिंदू दर्म में कहा जाता है कि कोब्रा का काटा और सनी देव का मारा पानी भी नहीं मांगता सनी देव की जब सुब द्रिष्टी होती है तो एक रंक भी राजा बन जाता है और जब इनकी असुपद्रिष्टी होती है तो देवता, असूर, मनुश्य, सिद्ध, विद्याधर और नाग ये सब समूलन नश्ट हो जाते है ऐसी मान्यता है कि सनी जिस अवस्ता में होते है उसके अनुरूप ही फल परदान करते है जैसे प्रचंड अगनी सोने को तपा कर कुंदन बना देती है वैसे ही सनी भी विबीन परिष्टितियों के ताप में तपा कर मनुश्यों को उन्नती के पत पर बढ़ने की सामार्थ्य यहों लक्षय प्राप्ति के साधन उपलब्द कराता है नव ग्रहों में सनी को सर्वस्रेष्ट इसलिए भी कहा जाता है क्योंकि यह एक रासी पर सबसे ज़्यादा समय तक विराजमान रहते है स्री सनी देवता अत्यंत ज्वालामाय और जागरत देवता है आज कल सनी देव को मानने के लिए पर्तिक वरक के लोग इनके दर्बार में नियमी तार्जरी दे रहे है आज इस वीडियो में हम एक ऐसे ही सनी देव के मंदिर के बारे में चर्चा करेंगे जिसके चमतकार जानकर आप हैरान हो जाओगे तो बने रियेगा मेरे साथ अंत तक आपको सारी जानकारी मिल ही जाएगी महाराश्टर में एक छोटा सा गाउं है जो सिंगनापूर नाम से जाना जाता है जो सिर्डी साहीं बाबा के दर्शन करने के लिए जाते है उन्हें इस जगह के बारे में जरूर पता होता है वे सनी सिंगनापूर के दर्शन करने के लिए जरूर जाते है क्योंकि सिर्डी से सिंगनापूर मात्र 60 किलोमेटर दूरी पर ही इस्तित है यह जगह सनी देव के मंदिर के लिए तो परसिद है ही इसके साथ साथ इसकी एक और खासियत है जिसको सुनकर आप हैरान हो जाओगे लगबग तीनजार जन संख्या के सनी शिगनापूर गाओं में किसी भी घर में दर्वा जानी है कहीं भी कुंडी तथा कडी लगा कर ताला नहीं लगाया जाता इतना ही नहीं गर में लोग अलमारी सूटकेस आधी नहीं रखते और वे ऐसा सनी भगवान की आग्या से करते हैं लोग गर की मुल्यवान वस्तुए गहने, कपडे, रुपे, पैसे आधी रखने के लिए थेली या डिब्बे का ही परियोग करते हैं और केवल पशूँ से रख्षा के लिए ही एक बांस का दर्वाजा लगया जाता है गाउं छोटा है पर लोग सम्रद है इसलिए अनेक लोगों के गर आधोनिक तकनीक से इंट पथर तथा सिमेट का इस्तमाल करके बनाए गए है फिर भी दर्वाजों में किवाड नहीं है यहां दू मंजिला मकान भी नहीं है यहां पर कभी चोरी नहीं हुई यहां आने वाले भक्त अपने वाहनों में कभी ताला नहीं लगाते कितना भी बड़ा आप मेला क्यों ना हो किसी भी वाहन की चोरी आज तक नहीं हुई क्योंकि माना जाता है जो भी वक्ति यहां चोरी करेगा उसे स्व्यम सनी देव सजा देंगे और यह अनोकी प्रथा प्राचिन काल से ही चली आ रही है इस इस्तान पर सनी देव की विशेश किरपा है सास्त्रों के अनुसार सिंगनापूर में ही सनी देव का जनम हुआ था भगवान सनी देव के जनम इस्तान सिंगनापूर के संबन्द में कई कहानिया परचलन में है जिनमें से एक कहानी में बताया गया है कि पुरातन काल में एक पंडीत शिंगनापूर में पदारे पंडित जी नेत्र विहिन थे, एक रात उनके सपने में भगवान सनी देव परकट हुए और उनसे बोले कि सिंगनापूर में जमीन के अंदर मेरी परतिमा है, उसे आप बाहर निकालो इस पर पंडित जी ने सनी देव से कहा कि उन्हें दिखाई नहीं देता, इसलिए इस काम को करने में असमर्थ है फिर सनी देव ने उन्हें आखों की रोशनी लोटा दी, जब वह जा गए तो दृष्टी पाकर अत्यंत परशन हुए और सनी देव द्वारा बताई गई जगह पर खोदाई की, तो वहाँ पर सनी देव की एक परतिमा निकली इसके बाद सनी देव की परतिमा को बाहर निकाल कर सनी देव की मूर्थी की इस्तापना की गई तबी से सिंगनापूर में इसी इस्तान पर सनी देव की परतिमा विराजमान है कहते है उसी पंडित के वंसज आज सिंगनापूर में सनी देव की पूजा अराधना करते और कराते है कहते हैं सनी देव की वह मूर्ती आज भी बिना किसी छत्र या छाया के खुले आस्मान में इस्तापित है यह मूर्ती काले रंकी है पांच फोट नव इंच उची वह एक फोट छे इंच चोड़ी यह मूर्ती संग मरमर के एक चबूत्रे पर विराजमान है यहां सनी देव प्रखर धूप हो आंदी हो तूफान हो या जाड़ा सबी रुतुओं में बिना छत्र दारन की एक खड़े है राजनेता हो या कोई अबिनेता यहां सबी वर्गों के लोग एक सादारन भक्त की तरह हजारो की संख्या में सनी देव के दर्शन करने तूप परती दिनाते है ऐसी मान्यता है कि जो भी भक्त सनी देव के मंदिर सिखनापूर आता है तो उसके सारे दुख बगवान सनी देव हर लेते है और यहां आने के बाद उसको एक अलोकिक सांती की अनुभूती होती है यहां पर आने वाला हर भक्त अपने साथ परसाद के रूप में सर्शो का तेल लेकर आता है जिसे बगवान सनी देव की स्व्यम्भू परतिमा पर तेला भिक्से किया जाता है इस मंदिर में परवेश करने के बाद कोई भी भक्त पीछे मुड़कर नहीं देखता क्योंकि ऐसी मान्यता है कि इस मंदिर में अगर कोई पीछे मुड़कर देखता है तो सनी देव नाराज हो जाते है और सायदी कोई होगा जो सूर्य पुत्र सनी देव को नाराज करना चाहे क्योंकि दोस्तों सनी देव के प्रकोप को वही समझ सकता है जिस पर सनी की डेया या साड़े साती चल रही हो तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही मैं मिलता हूँ किसी नए टोपिक के साथ किसी नए वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद वंदे मातरम